Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। पिछली क्लास से हमने पाषाण काल को शुरू किया था, यानी stone age, और हमने इतना डिस्कस किया था कि पाषाण काल उस काल को कहते हैं जब मनुष्य ने अपना प्रारंभिक जीवन शुरू किया और वो मुख्य रूप से जिन औजारों का निर्माण कर रहा था वो पत्थर के बने थे। तो पाषाण काल को जैसा कि पिछले क्लास में आपने डिस्कस किया था कि पाषाण काल को हम तीन भागों में बांटते हैं, जिसमें से पहला डिवीज़न हमने बताया था पुरा पाषाण काल। तो आज इस क्लास को हम डिस्कस करेंगे और उसी क्लास में, पिछले क्लास में ही हमने आपको बताया था कि पुरा पाषाण काल को अगेन फिर से तीन भागों में बांटा जाता है। यानी कि जो हमारा पुरा पाषाण काल है, इसको साइड में लिख लेते हैं ताकि एक तारतम्य बना रहे। पुरा पाषाण काल paleolithic period जो है, इसको तीन भागों में बांटा जाता है। एक को कहते हैं निम्न पुरा पाषाण काल, पाषाण काल, और दूसरा है मध्य पुरा पाषाण काल, और तीसरा है उच्च पुरा पाषाण काल। तो आज हम इन्हीं तीनों पर डिस्कस करेंगे और पूरा पुरा पाषाण काल को हम पढ़ लेंगे। उसके बाद हम मध्य पाषाण काल की तरफ बढ़ेंगे अगली क्लास में। तो जाहिर सी बात है, इसमें हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं निम्न पुरा पाषाण काल को। देखिए, पुरा पाषाण काल का जो भारत में प्रारंभ माना जाता है वो प्लीस्टोसीन युग से माना जाता है, यानी कि जिसको हिम युग कहते हैं। तो पहला पॉइंट आप नोट करें कि भारत में, क्योंकि हम भारत के संदर्भ में पढ़ने वाले हैं, देखिए भारत में थोड़ा बाद में पुरा पाषाण काल की शुरुआत मानी जाती है, अदर विश्व में उससे थोड़ा पहले माना जाता है। तो भारत के संदर्भ में हम देखेंगे तो प्लीस्टोसीन से माना जाता है। भारत में पुरा पाषाण काल की शुरुआत, पुरा पाषाण काल का प्रारंभ प्लीस्टोसीन, प्लीस्टोसीन यानी कि हिमयुग, जिसको कहते हैं हिमयुग से माना जाता है। एक पॉइंट आपने नोट कर लिया। अब देखिए यहाँ पर हम एक इंडिया के मैप का प्रयोग करेंगे समझने के लिए, ताकि हम इसको और बेहतर तरीके से समझ सकें। एक छोटा सा इंडिया का मैप हम ड्रा कर लेते हैं यहाँ पर, ये भारत का मैप। देखिए अब हम सबसे पहले जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे निम्न पुरा पाषाण काल को। तो हेडिंग डाल लीजिए, निम्न पुरा पाषाण काल। निम्न पुरा पाषाण काल बहुत इजी क्लास को हम लेकर चलेंगे, कुछ भी आपको कठिन ना लगे। निम्न पुरा पाषाण काल, इसके पहले वाली क्लास को ज़रूरी है देखना, तभी आप इसे समझ सकेंगे, क्योंकि डिवीज़न आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए इसका। देखिए हमने बताया कि अलेक्जेंडर कनिंघम, एक नाम हमने आपको बताया था अलेक्जेंडर कनिंघम, और एक नाम और बताया था, दो नाम आपको हमने बताया था। एक बताया था अलेक्जेंडर कनिंघम यानी लॉर्ड कनिंघम इनको कहते हैं। और एक हमने आपको नाम बताया था रॉबर्ट ब्रूस फुट। इन दो व्यक्तियों का बहुत बड़ा योगदान है भारतीय पुरातत्व के संदर्भ में। कैसे? जब भारतीय पुरातत्व विभाग का निर्माण हुआ तो उसके प्रथम महानिदेशक जो हैं वो अलेक्जेंडर कनिंघम हैं। हमने आपको बताया था प्रथम महानिदेशक, इसीलिए इनको भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है। और रॉबर्ट ब्रूस फुट जो है अठारह में इनके नेतृत्व में भारत में उत्खनन का काम शुरू हुआ और तमिलनाडु में पहली सफलता इन्हीं को मिली थी। इसीलिए और जो सफलता मिली उसमें एक हस्त कुठार मिला था, हैंड एक्स मिला था, और वो जब देखा गया कि वो कितना पुराना है तो वो निम्न पुरा पाषाण काल का निकला था, यानी पुरा पाषाण काल के समय का था। इसीलिए रॉबर्ट ब्रूस फुट को भारतीय पुरा पाषाण काल या आप कह लीजिए भारतीय प्रागैतिहासिक पुरातत्व का जनक कहा जाता है। तो ये दोनों नाम आपको अच्छे से याद होने चाहिए, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं और फिर से पूछे भी जाएंगे। तो आइए देखें हम क्या बताना चाह रहे थे आपसे कि कैसे शुरू हुआ और क्या आपको जानना है। देखिए, निम्न पुरा पाषाण काल कैसे आया, भारत में कैसे जाना गया, कहाँ से क्या है। तो यहाँ पर एक स्थान है चेन्नई, चेन्नई, और चेन्नई के पास में है एक पलवरम, पलवरम। चेन्नई में पलवरम नामक स्थान से रॉबर्ट ब्रूस फुट ने सबसे पहले हैंड एक्स को बरामद किया अठारह में। यहीं पर अठारह में रॉबर्ट ब्रूस फुट ने हस्त कुठार, हस्त कुठार यानी इसको कहते हैं, अंग्रेजी में इसे कहेंगे हैंड एक्स, और ये पत्थर की है, पत्थर की हस्त कुठार प्राप्त की, प्राप्त की। अब यहाँ से अठारह में ये पहली सफलता मिली और इसके बाद यहीं पर चेन्नई के पास में ही दो तीन स्थानों पर और इसी प्रकार के उपकरण यानी औजार प्राप्त हुए। यहीं पर आपको एक स्थान मिलेगा वद मदुरई, वद मदुरई एक स्थान है, और एक यहीं पर पास में है अत्तिरपक्कम, अत्तिरपक्कम। यहाँ से भी बाद में हस्त कुठार और निम्न पुरा पाषाण काल के उपकरण यहाँ पर प्राप्त हुए। तो देखिए यहाँ पर जो खास करके चीज़ मिली है वो मिली थी हस्त कुठार, यानी हाथ से पकड़े जाने वाली एक कुल्हाड़ी जो इस तरीके की रही होगी। देखिए कुल्हाड़ी इस तरह का होता है, लेकिन ये हाथ से पकड़े जाने वाली थी, यानी इस तरह से इधर पकड़ने वाला था, और ये कुल्हाड़ी वाली धार थी इस तरीके से। इसको ऐसे हाथ में पकड़ के काटने का काम, मांस को काटने का काम या पेड़ पौधों को काटने का काम करता होगा उस समय का मनुष्य। तो हाथ में पकड़े जाने वाली एक कुल्हाड़ी यहाँ पर मिली, ये अठारह सौ तिरसठ।
ये दक्षिण भारत का क्षेत्र है। तो ये माना गया, जब इसकी आयु देखी गई तो ये यहाँ के उपकरण जो हैं वो सब इतने पुराने निकले, वो निम्न पुरा पाषाण काल के थे। तो दक्षिण में ये सफलता मिली। बाद में उत्तर दिशा की तरफ इसी निम्न पुरा पाषाण काल के समय के कुछ उपकरण मिले, लेकिन वो इससे थोड़ा अलग थे। वो क्या थे? देखिए यहाँ पर ये इंडिया है और आपको पता है कि यहीं पर जो है पाकिस्तान है और पाकिस्तान का ये पंजाब क्षेत्र है। ये हो गया आपका इंडिया और ये हो गया पाकिस्तान। तो पाकिस्तान का जो पंजाब क्षेत्र है ये है सोहन घाटी, इसको बोलते हैं सोहन घाटी। सोहन घाटी कहाँ है? सोहन घाटी ये पंजाब में है, पाकिस्तान। ये देखिए जो यहाँ पे एक नदी है, सिंधु नदी, सिंधु की सहायक नदी सोहन, सिंधु की सहायक नदी सोहन, पंजाब, वर्तमान का पाकिस्तान। ये उत्तर का क्षेत्र है। देखिए ये दक्षिण के क्षेत्र की हमने बात की, वहाँ से मिला है हस्त कुठार, हाथ की कट, हाथ से पकड़ने वाले कुल्हाड़ी। ये जो सोहन घाटी है, सोहन नदी की घाटी, यहाँ से क्या मिला हमको? यहाँ पर 1928 में देखिए यहाँ पर जो मिला वो हम इधर दर्ज करते हैं। यहाँ पर जो है 1928 में डी एन वाडिया, वाडिया ने जो है यहाँ पर चौपर, चॉपिंग, पेबल औजार प्राप्त किए, प्राप्त किए। डी एन वाडिया महोदय यहाँ पर 1928 में सोहन घाटी जो वर्तमान में पाकिस्तान में है, यहाँ से क्या प्राप्त किया? चॉपर, चॉपिंग, पेबल औजार प्राप्त किए। और यहाँ क्या प्राप्त हुआ था? हस्त कुठार। तो दो प्रकार के औजारों का एक समूह तैयार हुआ, एक तो चॉपर चॉपिंग, अभी हम बताएंगे चॉपर चॉपिंग क्या है, और एक ये हस्त कुठार टाइप का। तो उत्तर की तरफ जब तमाम सारे क्षेत्रों में खोजा गया तो ज़्यादातर कौन से उपकरण मिले, औजार मिले, वो थे चॉपर चॉपिंग टाइप के। और जो दक्षिण भारत की साइट्स में जब ज़्यादातर खोदा गया तो वहाँ पर जो निकला वो कुठार यानी कुल्हाड़ी टाइप के उपकरण निकले। तो इसका ये निष्कर्ष निकाला गया कि जो निम्न पुरा पाषाण काल के जो मानव थे उनके दो प्रकार के रूप भारत में देखने को मिल रहे थे, यानी दो प्रकार की संस्कृतियां थीं। दक्षिण की तरफ जो मनुष्य रह रहा था वो कुठार यानी कुल्हाड़ी टाइप के उपकरण ज़्यादा बना रहा था। देखिए यहाँ पर 100% की बात नहीं कर रहे हैं कि इधर कुल्हाड़ी मिलेगी ही नहीं, यहाँ भी मिलेगी, अभी देखेंगे एक दो जगह, और यहाँ भी चॉपर चॉपिंग मिलेगा। तो वो तो ये माना गया कि ये संस्कृतियों का आदान प्रदान बाद में हो गया होगा, लेकिन ज़्यादातर उपकरण इधर चॉपर चॉपिंग मिल रहे हैं, यहाँ पर ज़्यादातर कुल्हाड़ी वाले उपकरण मिल रहे हैं। इसका मतलब है कि भारत में दो प्रकार की संस्कृतियाँ उस समय एग्जिस्ट कर रही थीं और उपकरण सब पत्थर के हैं। तो चॉपर चॉपिंग और कुठार संस्कृति आप कह सकते हो इनको, हमको इनको और भी नाम दिए गए, अभी आगे लिखेंगे, लेकिन दो मोटी मोटी चीज़ें आपने ये देखी। आइए देखें, इसको नोट करें। सबसे पहले देखें निम्न पुरापाषाण काल का मनुष्य जो है, ये आपने मैप पे इतना समझा, ये दो ही जगह का उल्लेख अभी नहीं करना है, अभी और भी जगहों का उल्लेख हम करेंगे, लेकिन ये दो प्रमुख जगहें हैं। जब भी कभी निम्न पुरापाषाण काल की बात आएगी तो दो प्रमुख जगहें आपको, एक चेन्नई के निकट पलवरम या वदमदुरई और अत्तिरपक्कम यहाँ के, और यहाँ पर सोहन घाटी, सोहन घाटी में कई साइट्स हैं, कई जगहें हैं, वो भी हम देखेंगे। तो इधर चापर चॉपिंग मिल रहा है। तो जो निम्न पुरापाषाण काल है वो बहुत शुरुआती फेज है। मनुष्य यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें नहीं कर पा रहा है, ना तो वो अच्छे उपकरण बना पा रहा है और ना ही वो खाद्य का उत्पादन कर पा रहा है, यानी वो कृषि करना नहीं जानता है, वो पशुपालन करना भी नहीं जानता है, वो खाना बदोश है। खाना बदोश मतलब खाने के पीछे भागता है, वो एक जगह स्थिर नहीं रहता है, शैलाश्रय में रहता है, गुफाओं में रहता है और अपना शिकार करता है, शिकार को मार के खाता है, कच्चा मांस खाता है, कच्चा मांस खाता है क्योंकि उसको अभी पकाने का ज्ञान नहीं है। अग्नि का अग्नि का ज्ञान तो है लेकिन अग्नि का उपयोग करना नहीं जानता है। अग्नि का ज्ञान और अग्नि का उपयोग दो अलग-अलग बातें हैं। देखिए, जो निम्न पुरापाषाण का मनुष्य है उसका जो मुख्य जीविका जो है, मुख्य जीविका जो है वो है शिकार, शिकार या आखेट। और ये खाना बदोश है, खाना बदोश है, खाद्य संग्राहक है, खाद्य संग्राहक। खाना बदोश का मतलब है घुमक्कड़ है। घुमक्कड़ का मतलब ये घूमता रहता है, जहाँ कहीं इसको अपना शिकार मिलता है वहीं खाता पीता, वहीं कहीं आप आसपास गुफा मिली वहीं सो गया। कोई परमानेंट इसका समूह नहीं है अभी, चूँकि इसको लिपि भाषा उतना डेवलप नहीं है अभी, लिपि भी नहीं है, तो अभी कोई समाज जैसी स्थिति है नहीं। कृषि भी करता नहीं है, पशुपालन करता नहीं है, उसका ज्ञान ही नहीं है, तो इसको एक जगह रुकने की कोई मजबूरी नहीं है। तो खाना बदोश का मतलब घुमक्कड़ टाइप का है। खाद्य संग्राहक है, यानी खाना शिकार करता है और उसी को संग्रहित करता है, कृषि नहीं जानता है ये। अभी यहाँ पर जो है वो आप नोट करें, जैसे कि कृषि नहीं जानता है, बर्तन का उपयोग वो बर्तन बनाना नहीं जानता है, पशुपालन नहीं जानता है। अग्नि के संदर्भ में यानी आग, तो आग में आप लिखेंगे जानकारी है, जानकारी है लेकिन उपयोग नहीं जानता, उपयोग नहीं जानता।
अभी वस्त्रों इत्यादि की भी जानकारी इसे नहीं है। अग्नि के संदर्भ में अग्नि की जानकारी है। देखिए, मनुष्य ने अग्नि की, अग्नि का आविष्कार नहीं किया। आप इस भ्रम में नहीं रहें कि मनुष्य ने आगे चल करके आग की खोज किया, आग का आविष्कार किया, ऐसा नहीं। आग तो प्रकृति में पहले से ही रही होगी। आप दावानल का नाम सुने हैं, हिंदी में पूछा जाता है दावानल का मतलब क्या होता है? जो जंगलों में आग लग जाती है, पेड़ में पेड़ रगड़ता है, उससे चिंगारी निकलती है और फिर पेड़ जलने लगते हैं, आग लग जाती है जंगलों में। सूखी घास खेतों में आप देखते हैं, सूखी घास वगैरह जो भी जंगलों में होते हैं, झाड़ियाँ वगैरह, वहाँ आग लग जाती होगी। तो क्या ऐसा थोड़ी ना है कि जब मनुष्य यहाँ आया तो दावानल नहीं लगती होगी, आग नहीं लगती होगी? तो आग तो नेचुरल रूप से वो देखता ज़रूर होगा, और जब वो आग को देखता होगा तो वो डर जाता होगा, तमाम जंगली जीव जंतु भी डर के भाग जाते होंगे। तो इस प्रकार से उसे आग की जानकारी तो स्वतः नेचर से थी, लेकिन वो आग का उपयोग नहीं जानता था, यानी इसको हम कैसे यूटिलाइज़ करें इसकी जानकारी उसे नहीं थी। वो तो आगे चल के इसको जब हम देखेंगे और बढ़ेंगे आगे तब हम बताएंगे कब उसने आग का उपयोग और नियंत्रण को सीखा। तो उसने जो जाना है, जो खोज की है, वो दो चीज़ों की खोज की आग के संदर्भ में। उसने आग को कृत्रिम तरीके से पैदा करना सीखा, यानी उसको जलाना सीखा कि हम आग को अपने आप, यानी जब हम चाहें तब उसे कैसे जला सकते हैं। वैसे तो जंगल में ऑटोमेटिक लग जाती है, लेकिन वो हमारे नियंत्रण में नहीं है। तो आग को उसने जलाना सीखा और आग का उपयोग करना सीखा, उसे नियंत्रित करना सीखा। आग को जब तक आप नियंत्रित नहीं करेंगे तब तक आप उसका बेहतर उपयोग नहीं कर सकते हैं। जो जंगलों में आग लगती है वो हमारे नियंत्रण में नहीं है, तो हम उसका कोई उपयोगी कार्य नहीं कर सकते उससे। तो मनुष्य ने आगे उसका उपयोग करना, उसको नियंत्रित करना सीखा। कैसे हुआ होगा अगर हम अज्यूम करें तो जैसे कि कभी मनुष्य ने देखा होगा, पहले वो कच्चा मांस खाता था। देखिए अभी यहाँ पर वो कच्चा मांस खाता है, उसका भोजन क्या है? कच्चा मांस। कच्चा मांस खाता था, क्योंकि आग का उपयोग वो नहीं जानता था, इसीलिए भोजन को पकाना उसे नहीं आता था। लेकिन कैसे आगे हुआ होगा काम, अभी निम्न पुरा पाषाण काल में नहीं, लेकिन आगे चल करके आप देखोगे कि आग का उपयोग उसने सीख लिया और मांस को पका के खाने लगा, भोजन पका के खाने लगा। तो कैसे हुआ होगा वो? कभी हो सकता है कि मनुष्य कहीं पे पहुंचा हो जहां पर आग लग गई होगी, तो पहले तो वो डर के भाग गया होगा, वहाँ की झाड़ियाँ, घास फूस, जंगल सब बहुत जल गया होगा, और उसी में कोई हिरण का बच्चा या खरगोश या जल के थोड़ा बहुत भून करके पड़ा उसे बाद में मिला जब वो वहाँ पे गया देखने। तो हो सकता है कि उसे खाना वो ना पसंद करता हो क्योंकि वो शिकार को मार के खाता होगा ना, लेकिन कभी इत्तेफाक से उसके पास मजबूरी रही हो, शिकार ना मिला हो और उसने सोचा हो कि चलो इसी को खा के देखते हैं, यहाँ पे मरा हुआ पड़ा है, तो उसको खा के देखा होगा तो उसे बहुत अच्छा लगा होगा क्योंकि वो भुना हुआ मांस था और वो पचने में भी अच्छा लगा होगा। तो उसे ये ज्ञात हुआ होगा कि आग में मांस को अगर इस तरह बर्न करेंगे, जलाएंगे तो वह स्वादिष्ट हो जाएगा और पचने में भी सहायक हो जाएगा, मुलायम हो जाएगा। तो उसने जो है ये सोचा होगा कि ये आग का उपयोग हम कर सकते हैं, लेकिन आग उसके नियंत्रण में नहीं थी, आग को कैसे जलाया जाए। तो हो सकता है शुरुआत में उसने जो प्राकृतिक आग लग जाती हो उसमें बाद में वहाँ पर जाता होगा, अपने लिए भोजन ढूंढता होगा पका वाला, और धीरे धीरे उसने फिर आग को जलाना सीख लिया। कैसे सीखा होगा वो भी कुछ इत्तेफाक रहा होगा, जैसे कि वो पत्थर पे पत्थर मार के औज़ार बना रहा हो और पास पड़ोस में कहीं बहुत सूखी घास रखी हो और उसमें चिंगारी निकली हो और आग में लग गई हो आग उसमें, तो उससे उसे पता हुआ कि पत्थर पे पत्थर रगड़ने से चिंगारी निकलती है और आग लग जाती है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो कहीं ऊंचे पर्वत पे, ऊंची चट्टान पे बैठा हो, पैर हिला रहा हो, क्योंकि मनुष्य कहीं बैठता है पैर हिलाने की उसकी आदत है बचपन की, तो और उसके पैरों से कोई चट्टान लुढ़क गई हो और लुढ़क करके दूसरी चट्टान पे गिरी हो, पत्थर बड़ा, और उससे चिंगारी निकली हो और नीचे कोई जो घास सूखी झाड़ियाँ वगैरह लगी हो उनमें आग लग गई हो। तो इस तरह मनुष्य के संज्ञान में आया होगा कि पत्थर पे पत्थर टकराने से आग लग जाती है, और वो सब जब तो मनुष्य वहाँ से भाग गया होगा, तुरंत वो भाग गया होगा कि ये क्या हो गया, लेकिन उसे जानकारी हो गई कि ऐसे आग लग गई। लेकिन बाद में उसने देखा होगा कि इसको हम कैसे नियंत्रित करें। तो नियंत्रित करने का मतलब है फ्यूल। उसने देखा होगा आग जलती वहाँ तक है जहाँ तक उसे लकड़ियाँ, घास, ये सब कुछ मिलता है, पेड़ पौधे, सूखे हुए टहनियाँ, वहाँ तक जलती है, उसके आगे नहीं जलती है। यानी उसने सोचा कि ये इसका ईंधन है। तो यानी कि अगर हम इस चीज़ को कंट्रोल कर दें कि आग के संपर्क में कितना ईंधन आएगा तो हम उसे नियंत्रित कर सकते हैं। यानी जितना जलाना चाहें उतना जलाएं, जब बुझाना चाहें बुझा भी सकते हैं। तो इस तरीके से उसने आग का उपयोग और नियंत्रण करना सीखा होगा आगे चल करके। तो अगर कभी निम्न पुरापाषाण काल से पूछा जाएगा कि मनुष्य को आग की जानकारी कब हुई, तो मनुष्य को शुरुआत से ही आग की जानकारी है, निम्न पुरापाषाण काल से ही आग की जानकारी है। लेकिन आग का, आग को जलाना, आग का उपयोग करना उसने कब सीखा, यानी अग्नि की खोज कह सकते हो उसको एक दूसरे शब्दों में, तो वो आगे हम बताएंगे कब हुआ। अगर परंपरा में देखें देखिए, जब एक बार आप पत्थर से पत्थर आग जला करके देखिएगा, बहुत कठिन प्रोसेस है। पत्थर में पत्थर आप लड़ाते रहेंगे, चिंगारी निकलेगी, लेकिन वो इतनी जल्दी सूखी घास को नहीं जला सकती, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आपको। तो इस तरीके से मनुष्य ने जब इत्तेफाक से या मेहनत करके जला लिया होगा एक बार, तो ज़रूर उसने उस आग को जलाए रखने की कोशिश की होगी नियंत्रित वातावरण में, कि थोड़ा-थोड़ा ईंधन उसको देते जाए और आग वो जलती रहे, बुझे ना जल्दी। तो ये परंपरा हमको पूर्वजों से दिखती है। मैं आपको अगर बताऊं अपना अनुभव, तो जब मैं छोटा था, प्राइमरी या जूनियर में पढ़ा करता था, तो उस समय हमारे गांव में एक रिवाज था कि आग को जलाए रखते थे 24 आवर। क्योंकि आग को जलाने के जो आज आप संसाधन देखते हो कि लाइटर है, माचिस है, सब कुछ है, उतने संसाधन नहीं हुआ करते थे, सुलभ नहीं होते थे जल्दी। तो गांव में तो बिल्कुल आग को 24 आवर जलाते थे। जो गांव के <clears throat> ईंधन से संपन्न लोग होते थे, यानी आप कह सकते हो कि इस संदर्भ में जो बड़े लोग होते थे, तो जिनके पास पर्याप्त ईंधन होता था, जैसे गोबर के उपले हैं, सूखी लकड़ियाँ जिनके पास पर्याप्त मात्रा में रहती थी, तो वो अपने घरों में, आंगन में या दरवाजे पे कहीं पे आग को बनाए रखते थे नियंत्रित तरीके से, जैसे कि उसमें जला के रख दिया और थोड़ा बुझने लगा तो उसमें थोड़ा सा ईंधन और डाल दिया, फिर वो जलता रहा। और जिन लोगों के पास में ईंधन उपले वगैरह कम होते थे तो वो खाना बनाने के बाद में आग को बुझा देते थे ताकि ईंधन बचाया जा सके। लेकिन फिर उनको जब आग की ज़रूरत पड़ती थी तो वो दूसरे घरों में आग मांगने जाते थे, जिनके घरों में हर समय आग को बनाए रखा जाता था। तो हमें याद है हमारे घर में ऐसा हुआ करता था, हम लोग आग को 24 आवर बनाए रखते थे। तो दूसरे लोग आते थे, वो आग को ले जाते थे। इसको कहते थे आग। कभी-कभी जब झगड़ा झंझट लड़ाई होती थी गांव में, तो लोग एक दूसरे को कहते थे इस तरह का कार्य करोगे तो तुमको आग भी मांगने से नहीं मिलेगी, यानी आपका बहिष्कार हो जाएगा। तो वो उससे लगता है कि हमारे पूर्वजों ने आग को सुरक्षित नियंत्रित तरीके से बनाए रखने का तरीका ईजाद किया और वो परंपरा में आगे विकसित हो गया। हालांकि आगे चल करके आग को उत्पन्न करने के बहुत सरल साधन आ गए, जैसे माचिस आ गई, लाइटर आ गया, ये सब चीज़ें। लेकिन फिर भी वो परंपरा में, संस्कृति में वो चीज़ बनी रही सभ्यता में कि आग को जलाए रखते हैं ताकि आग बुझने ना पाए। तो पहले देखिए, खाना घुमक्कड़ प्रकृति का है, वो शिकार और आखेट उसका प्रमुख काम है। खाद्य संग्राहक है, अभी वो कृषि करना नहीं जानता, ना बर्तन बनाना जानता है, ना वो पशुपालन करना जानता है। अभी समाज का भी निर्माण नहीं है। कच्चा मांस वो खाता है, आग की जानकारी तो है लेकिन वो उसका उपयोग और नियंत्रण करना वो नहीं जानता है। अब ये तो ये तो हो गया उसका लिविंग स्टाइल, यही उसका जीवन है। अब मुख्य रूप से वो औजार जो बनाता है उस पर हम डिस्कस करेंगे कि वो औजार कौन से बनाता है। तो वो औजार बनाता है पत्थर की। यहाँ पर वो पत्थर के औजार बनाता है, औजार बनाता है। किस लिए? शिकार के लिए, शिकार हेतु। भाई शिकार करने के लिए वो पत्थर को उठाता होगा, पत्थर जो है दूर शिकार पे बेंग के मारता होगा फेंक करके, तो वो उससे शिकार के चोट लगती होगी और उसे वो या तो मर जाता होगा या घायल हो जाता होगा, बाद में मनुष्य उसको जाके पकड़ लेता होगा। तो पत्थर से ही उसने मारा, लेकिन धीरे धीरे उसने देखा होगा कि पत्थर गोल मटोल होता है, उससे जल्दी शिकार नहीं मरता है। कभी उसको कोई नुकीला पत्थर मिला होगा अचानक से और उससे उसने मारा होगा, जानवर जल्दी मर गया होगा। तो उसके दिमाग में एक आइडिया होगा कि पत्थर अगर नुकीला हो तो उससे आसानी से मारा जा सकता है। तो इस तरह दिमाग में उसके आइडिया आया होगा और उसने पत्थर को नुकीला बनाना शुरू किया और यहीं से उसने कारीगरी शुरू की और औजारों का निर्माण शुरू किया। तो उसने बहुत प्रकार के औजार बनाए होंगे, लेकिन शुरुआत कहाँ से हुई? शुरुआत हुई जो निम्न पुरा पाषाण काल में, वो दो चीज़ों से हुई। निम्न पुरा पाषाण काल में हमको दो टाइप के औजार मिलते हैं, एक तो हस्तकुठार टाइप और दूसरा चॉपर चॉपिंग पेबल टाइप। तो ये माना जाता है कि दो प्रकार की संस्कृतियाँ, यानी औजारों के आधार पर दो प्रकार की संस्कृतियाँ देखने को मिलती हैं निम्न पुरा पाषाण काल में। इस काल में, इस काल में औजारों के आधार पर, औजारों के आधार पर दो प्रकार की संस्कृतियाँ भारत में दिखती हैं, भारत में मिलती हैं। नंबर एक, नंबर एक है जो सोहन घाटी में हमको मिली, उसको कहा गया चापर चॉपिंग पेबल संस्कृति। नंबर एक जो है उसको कहते हैं चॉपर चॉपिंग पेबल संस्कृति। अब चूंकि ये सोहन घाटी में मिली थी इसलिए इसको सोहन घाटी संस्कृति भी कहते हैं, सोहन घाटी संस्कृति भी कहते हैं इसको। और जो दूसरा हमको प्रकार मिला उसको यहाँ पर देखते हैं दक्षिण में, जहाँ पे हाथ से पकड़ने वाली कुल्हाड़ी मिली, तो इसको कहते हैं, इसको एस्यूलियन, एस्यूलियन संस्कृति, या इसे कहते हैं हस्त कुठार, हस्त कुठार संस्कृति। हस्त कुठार को हैंड एक्स, हाथ में पकड़ने वाली कुल्हाड़ी, hand axe culture, chopper chopping pebble संस्कृति, यानी इसको ऐसे लिखेंगे चॉपर चॉपिंग पेबल कल्चर और एस्यूलियन कल्चर या हैंड एक्स कल्चर।
ये दो प्रकार की संस्कृतियां निम्न पुरा पाषाण काल में डेवलप थी, यानी दो प्रकार के आप कह सकते हो कि मनुष्यों के दो प्रकार के औजार बनाने के तरीके थे, उस तरीके के आधार पे दो कल्चर थे। जो चॉपर चॉपिंग है वो उत्तर भारत की आप कह सकते हो, ये हमको कहाँ मिला? ये हमको मिला उत्तर भारत में। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है। और ये हमको कहाँ मिला? ये मिला हमको दक्षिण भारत में। यानी दोनों तरफ दो प्रकार के औजार बनाए जा रहे थे। तो अभी आप भ्रमित न होइएगा कि पूरे उत्तर भारत में कहीं हैंड एक्स मिलेगा ही नहीं या फिर यहाँ चॉपर चॉपिंग मिलेगा ही नहीं। वो हम अभी आगे क्लास में देखेंगे कि यहाँ भी हैंड एक्स कुछ मिलेंगे कुछ, और यहाँ पे भी चॉपर चॉपिंग मिलेंगे। तो उससे क्या होगा, इससे लगता है कि आवागमन रहा होगा, आवागमन रहा होगा तो औजारों का डिस्ट्रीब्यूशन भी हुआ, तकनीक का आदान प्रदान भी हुआ होगा, और यहाँ वाले भी हस्तकुठार बनाए होंगे, यहाँ वाले भी चॉपर चॉपिंग बनाने लगे होंगे, लेकिन ज़्यादा मात्रा में जो चीज़ है वही कल्चर कहलाया। अच्छा, ये एस्यूलियन संस्कृति क्या है? ये फ्रांस में एस्यूली नाम की एक जगह है, वहाँ भी इसी प्रकार के औजार मिले थे, तो उसको एस्यूलियन कल्चर माना जाता है उस जगह के नाम पर। हस्तकुठार संस्कृति इसको बोलते हैं। तो देखिए अब ये क्या है, एक एक को हम पढ़ेंगे। सबसे पहले चॉपर चॉपिंग को पढ़ते हैं, चलिए एस्यूलियन को हम बाद में पढ़ेंगे। चॉपर चॉपिंग या पेबुल संस्कृति, देखिए जैसे कि कोई नदी है, नदी में जो पत्थर लुढ़कते रहते हैं वो इस तरीके का पत्थर होता है, कोई इस तरीके का कोई पत्थर एक होता है, इसको कहा जाता है पेबुल। पेबुल यानी कि अगर डायरेक्ट वो नदी के पत्थरों का उपयोग कर रहा है जो कि सुडौल गोल मटोल हैं, ये आप कह सकते हो कि गोल मटोल चिकने पत्थर हैं, ये चिकने पत्थर जो नदी, देखिए नदी के किनारे ही रहते थे। पहले जो पाषाण काल का मनुष्य था वो ऐसी जगहों पर रहता था जहाँ उसको शिकार करने को मिले और पीने को पानी मिले, तो पानी नदी ही उस समय स्रोत हुआ करता था, तो नदियों में उसको इस तरह के पत्थर भी मिले। जब नदी में पत्थर लुढ़कता हुआ चलता है तो वो गोल हो जाता है बढ़िया सा, तो इस तरीके से थोड़ा अंडाकार, और ये जो पत्थर होते हैं इनको पेबुल कहते हैं। तो इसका वो औजार के रूप में प्रयोग करता था। फिर इसने पेबुल को तोड़ करके औजार बनाए। इससे इसने क्या किया, इस तरीके से तोड़ दिया, इसको तोड़ा इस तरीके से, यानी यहाँ का एक टुकड़ा इसने निकाल दिया ये वाला, तो ये हो गया धार एक तरफ बन गई, एक तरफ क्या हो गया, ऐसे धार बन गई। तो ये हो गया, इसको कहते हैं चॉपर।
चॉपर। ये वाला टुकड़ा उसने निकाल दिया है इसका तोड़ करके इधर का। तो इधर देखिए एक धार बन गई, यानी इसको आप कह सकते हो एक तरफ धार है, इसमें एक तरफ धार है, उसको चॉपर कहते हैं। और जब भी कोई पत्थर तोड़ा जाएगा, देखिए जैसे ये पत्थर है, उस पत्थर का हमने ये टुकड़ा काट दिया और ये टुकड़ा काट दिया, तो ये किस तरह का हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा, इस तरीके का हो जाएगा ये। और ये जो टुकड़ा कटा हुआ निकलेगा वो इधर आ जाएगा, ये ऐसे आ जाएगा। तो जो कटा हुआ टुकड़ा अलग हो जाता है इसको कहते हैं फलक, इसको क्या कहते हैं, फलक। और जो बीच का बड़ा बचता है मेन, उसको कहते हैं कोर, उसको कोर कहा जाता है। तो ये इसलिए बता रहे हैं, इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाएगा कि जो पुरापाषाण की संस्कृति है वो फलक संस्कृति है या कोर संस्कृति है, यानी इसके उपकरण फलक के हैं कि कोर के हैं। तो यहाँ पे फलक को वो अनयूज मान करके फेंक देता था, जो बीच का मोटा तगड़ा बड़ा पार्ट बचता था उसी का वो औजार के रूप में, उपकरण के रूप में प्रयोग करता था। तो इसको कोर संस्कृति कहा जाता है। यानी जो निम्न पुरापाषाण काल है उसको कोर संस्कृति कहते हैं, कोर संस्कृति। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पत्थर के कोर, पत्थर के कोर भाग को औजार के रूप में यूज किया गया, औजार बनाया गया, बनाया गया। ये पॉइंट लिख लीजिएगा कि निम्न पुरापाषाण काल की संस्कृति जो है वो कोर संस्कृति है, क्योंकि यहाँ पर जो औजार बनाया गया वो कोर भाग से बनाया गया। आप यहाँ समझ लीजिए कोर क्या है, फलक क्या है। तो पेबुल को उसने तोड़ा, फलक को फेंक दिया उसने, और कोर का एक तरफ धार बनाई, तो उसे कहा गया चौपर। चौपर जैसे आप ए, कोई गड़ासा देखें, गड़ासा में एक तरफ धार होती है, तो वो गड़ासा आप लोहे का होता है, लेकिन उसमें पत्थर का गड़ासा ही समझ लीजिए, तो इसको क्या कहेंगे, इसको चौपर कहते हैं। अगर उसने दो तरफ तोड़ दिया है, अगर इसी को उसने दो तरफ तोड़ दिया है, इधर भी धार बना दी, इधर भी धार बना दी, इधर का भी फलक निकला, फलक को उसने फेंक दिया और कोर पार्ट को उसने बना दिया, यानी इसमें आप कह सकते हो दो तरफ धार है, दो तरफ धार है इसमें। देखिए आप, इसमें दो तरफ धार है, तो इसको कहा गया, इसको कहा गया चॉपिंग, इसको कहा गया चॉपिंग। चॉपर, चॉपिंग, पेबुल, तीन चीज़ों का उपयोग कर रहा है। देखिए कितना इजी है, अगर आप समझें तो। मनुष्य शुरुआत में आया वो क्या कर सकता था, क्या कारीगरी कर सकता था। उसको नदी में लुढ़कता हुआ पत्थर मिला, उसी पत्थर को उसने औजार बना दिया, औजार के रूप में तो उसको कहा गया पेबुल।
अगर उसने, अब ये कैसे उसको पता चला होगा कि एक तरफ ऐसा हो जाए तो मज़ा आ जाए। कभी मारा होगा जानवर के, जानवर के नहीं लगा होगा, पड़ोस की चट्टान पे टकरा गया होगा तो एक तरफ फूट गया होगा, टूट के निकल गया होगा, इस तरीके का बन गया होगा। जब बन गया होगा तो उसने देखा कि ये तो बड़ा कटीला बन गया, फिर उससे जानवर को मारा होगा तो वो जल्दी घायल हो गया, खून निकल आया होगा, मर गया होगा। तो उसको ये पता चला होगा कि अगर ऐसा धारदार बनाया जाए तो बढ़िया औजार बन जाता है। तब उसने फिर जानबूझ के तोड़ के बनाना शुरू किया होगा। शुरुआत तो इत्तेफाक से ही हो गई होगी, मे बी पॉसिबल हो सकता है आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या मैं वहाँ पे अपना कैमरा लेके बैठा हुआ था अपना यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए। नहीं, ऐसा नहीं, ये सब अजम्पशन है। सोचा जाता है कि इस तरीके से मनुष्य ने ऐसा किया होगा। तो ये एक धार, और फिर उसने जब जान लिया कि धार का फर्क पड़ता है तो उसने फिर और धार बनाना शुरू किया होगा, इधर भी तोड़ा उधर भी तोड़ा, इस तरीके से चॉपिंग बना दिया, दो तरफ से धार बना दिया। तो इतना किया उसने उत्तर भारत के मनुष्य ने, उसने बनाया पेबुल चॉपर चॉपिंग। तो उसी इस मनुष्य की संस्कृति को कह दिया गया चॉपर चॉपिंग पेबुल संस्कृति। ये सब उपकरण जो निम्न पुरापाषाण के उपकरण हैं वो बहुत फाइन नहीं है, अच्छे नहीं हैं, यानी औजारों की जो गुणवत्ता है वो बहुत अच्छी नहीं है, बेडौल है और बड़े आकार के हैं। औजार बड़े आकार के और बेडौल हैं। औजार लिख लीजिए, औजार बड़े आकार के, आकार के एवं बेडौल हैं, बढ़िया नहीं है कि मार अच्छा बहुत फाइन औजार हो, हैं। निम्न पुरापाषाण काल में इस प्रकार के औजार हैं। तो आप समझ गए चॉपर चॉपिंग और पेबुल संस्कृति कहाँ है और ये मिली कहाँ? सोहन घाटी में। सोहन घाटी, सोहन घाटी में इसके सबसे पहले प्रमाण मिले, सबसे पहले प्रमाण मिले, इसीलिए इसको सोहन घाटी संस्कृति भी या सोहन संस्कृति भी कहते हैं। सोहन नदी सिंधु नदी की सहायक है जो आपको वर्तमान पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मिलेगा ये क्षेत्र, तो इसीलिए इसको सोहन संस्कृति भी कहते हैं। तो चॉपर चॉपिंग आप समझ गए। अब देखिए दूसरा जो हमने बताया उसका भी थोड़ी कहानी समझ लीजिए, वो क्या है। उसको तो हमने आपको बता ही दिया है कि वहाँ पे क्या मिला है, लेकिन फिर भी आप लिखें एस्यूलियन या हैंड एक्स, हैंड एक्स संस्कृति दूसरी, ये दक्षिण भारत में है, तो यहाँ पे हमने आपको पिछली भी कहानी बताई थी, थोड़ा सा नोट कर लीजिए कि अट्ठारह में देखिए पहले यही खोजा गया है, बाद में ये ये तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में खोजा गया, लेकिन दोनों प्रकार की खोज ली गई। तो अट्ठारह में चेन्नई के निकट, चेन्नई के पास पलवरम में किसने, यहाँ पर एक नाम रॉबर्ट ब्रूस फुट, ये पुरातत्वविद है, ने एक हैंड एक्स हस्त कुठार प्राप्त की। ये भी कोर उपकरण है, इस तरीके का है, इस तरह का है, यह है हस्त कुठार हैंड एक्स। तो रॉबर्ट ब्रूस फुट ने इसको प्राप्त किया था, इसीलिए रॉबर्ट ब्रूस फुट को जो है वो प्रागैतिहासिक पुरातत्व का जनक कहा जाता है। लिख लीजिए पॉइंट वो भी। बाद में ऐसे ही उपकरण, ऐसे ही उपकरण वद मदुरई, मदुरई अत्तिरपक्कम से भी मिले, से भी मिले। अतिरपक्कम से और भी कुछ उपकरण मिले थे, जैसे थोड़ा काटने पीटने वाले और थोड़ा एडवांस थे इससे ज़्यादा, स्क्रेपर वगैरह। तो ये अतिरपक्कम और वहाँ से आपने देख लिया, विलियम किंग ने अतिरपक्कम में खोज की थी, विलियम किंग ने। तो इतना आपने लिख लिया। अब आइए हम यहाँ पर मैप पे कुछ और साइट्स को देखेंगे। इतना आपने नोट कर लिया। आइए अब मैप पर हम चलते हैं वापस। देखिए अब हम निम्न पुरा पाषाण काल के कुछ साइट्स को देखेंगे। निम्न पुरा पाषाण कालीन साइटें या स्थल। तो देखिए सोहन घाटी तो आपको हमने बता ही दिया, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो ये तो हमने आपको मेन बता ही दिए सोहन घाटी। अब सोहन घाटी या उसके अलावा जैसे देखिए, देखिए यहीं पे एच डी, एच डी संकालिया, एक नाम और याद रखेंगे, H D Sankalia. H D Sankalia ने हैंड एक्स प्राप्त किया बाद में, यानी पहले चॉपर चॉपिंग पेबल मिला, फिर बाद में यहाँ पे हैंड एक्स भी मिला। तो हैंड एक्स भी मिल गया, यानी संस्कृति का आदान प्रदान भी हो लिया। और यहीं पर देखिए, यहीं पर एक कैम्ब्रिज अभियान दल, एक पुरातत्ववेत्ता थे डी टेरा, डी टेरा के नेतृत्व में, नेतृत्व में कैम्ब्रिज अभियान दल चलाया गया। यहाँ पे अभियान दल जो जम्मू एंड कश्मीर से साल्ट रेंज तक कई औजार प्राप्त किए, प्राप्त किए यहाँ पे। तो ये जम्मू कश्मीर में अभियान चलाया गया।
और देखिए यहाँ पर सोहन घाटी में कुछ और जगहें हैं। देखिए सोहन घाटी में कुछ और साइटें हैं, यानी सोहन घाटी जो क्षेत्र है उसमें एक क्षेत्र है चौतरा, चौतरा है, मलकपुर है, ये और कुछ जगहें हैं। पोटावर का पठार है, पोटावर पठार, ये सब यहीं सोहन घाटी क्षेत्र है। ये चौतरा के लिए खास करके एक पॉइंट लिखें, जो चौतरा है ये सब देखिए सोहन घाटी जो संस्कृति है उसी में सब कुछ हम बता रहे हैं आपको। जैसे कि सोहन घाटी में चौपर चॉपिंग पेबल मिला, D N H D H H D Sankalia ने हैंड एक्स प्राप्त किया और डी टेरा के नेतृत्व में ये अभियान दल जम्मू कश्मीर से लेकर साल्ट रेंज पाकिस्तान तक कई औजारों को प्राप्त किया गया। सब ये अभियान है अलग अलग। चौतरा जो स्थान है सोहन घाटी में ही, यहाँ पर आपको दोनों संस्कृतियों यानी कि यहाँ पर चौपर चॉपिंग, चॉपर चॉपिंग और हैंड एक्स दोनों संस्कृतियों के उपकरण मिले, औजार मिले। मलकपुर है, पोटावर पठार है। और देखिए अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की, ये सब हम आपको निम्न पुरा पाषाणकालीन साइट्स बता रहे हैं। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें, मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश में एक हथनौरा साइट है, हथनौरा, हथनौरा ग्राम से एक मानव कपाल मिला, मानव कपाल मिला इसी समय का हथनौरा। यहाँ से एक मानव कपाल मिला जो कि माना जाता है कि ये भारत में सबसे पुराना मनुष्य का कोई साक्ष्य है, यानी ये भारत का प्राचीन मानव साक्ष्य है। इसको नर्मदा मानव भी कहा जाता है। ये नर्मदा घाटी में चूँकि मिला, इसको नर्मदा मानव भी कहा गया, कहते हैं। इसी जो मानव का कपाल यानी खोपड़ी मिली, इसको नर्मदा घाटी में मिली थी, इसीलिए इसको नर्मदा मानव भी कहा जाता है। ये होमो इरेक्टस टाइप का है, जो हमने आपको वर्गीकरण बताया था, जो मनुष्य का विकास, तो होमो इरेक्टस है ये, सीधा चलने वाला जो मनुष्य है वो वाला मनुष्य है ये। तो ये मध्य प्रदेश, अच्छा मध्य प्रदेश में ये एक साइट ये है हथनौरा, और एक और आप जाने मध्य प्रदेश में आपको भीमबेटका, भीमबेटका यहाँ से आपको आश्रय, आश्रय के प्रमाण मिलते हैं कि मनुष्य जो है रहता था गुफाओं में। तो भीमबेटका भी मध्य प्रदेश में है। बाद में आप देखोगे आगे चल करके इसमें चित्रकारी के भी मिलेंगे आपको साक्ष्य। चित्रकारी जो मिली है वो इस समय की नहीं है, चित्रकारी आगे बनेगी इसी में। तो भीमबेटका में आश्रय के प्रमाण मिल जाते हैं। मध्य प्रदेश में हथनौरा से आपको एक निम्न पुरा पाषाणकालीन एक मानव की खोपड़ी मिल गई। तो मध्य प्रदेश में ये साइटें हैं। अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में एक बोरी साइट है, ये भी निम्न पुरा पाषाण काल के यहाँ भी आपको मिले हैं महाराष्ट्र में।
महाराष्ट्र में अगर आप देखोगे तो आपको एक साइट मिलेगी बोरी। देखिए बोरी इंपॉर्टेंट है। बोरी से हमको कुछ ऐसे साक्ष्य मिले हैं कि जिससे ये लगता है कि भारत में जब हम देख रहे हैं कि निम्न पुरापाषाण कालीन जो संस्कृति डेवलप हुई है ये इससे पहले से भारत में है, यानी यहाँ पे जो प्रमाण मिले हैं वो बहुत प्राचीन है, लेकिन अभी उनकी पूरी जांच हो जाएगी तब ये डिफाइन हो जाएगा कि भारत में हम जितना सोच रहे हैं उससे पहले से मनुष्य है। तो यहाँ पे आप कह सकते हो बोरी से प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं, प्राचीनतम साक्ष्य यहाँ से मिले हैं। कहाँ से? बोरी से। और यहीं पे भदने, नेवासा, ये कुछ जगहों के नाम आप याद रखिएगा। भदने, नेवासा, बोरी, ये सब महाराष्ट्र के हैं। अगर हम बात करें यहीं पे राजस्थान की, राजस्थान, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं राजस्थान। तो राजस्थान का एक इम्पॉर्टेंट है डीडवाना, एक डीडवाना साइट है यहाँ पे स्थल। यहाँ से जो है डीडवाना से आपको निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल तीनों के आपको यहाँ से साक्ष्य मिलते हैं। तो डीडवाना से आपको निम्न, मध्य, उच्च पुरापाषाण काल के साक्ष्य यहाँ से मिलते हैं। ये राजस्थान में है। यानी निम्न, अभी पुरापाषाण काल के तीन पार्ट है ना, तो निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल, उच्च पुरापाषाण काल के डीडवाना से मिलते हैं। और चंबल घाटी, चंबल नदी की घाटी भी वहाँ एक साइट है। तो देखिए अलग अलग जगहों पर तमाम जगहें मिल रही हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। ये जो हमने खास खास जो आपको बताए हैं, इतने स्थल आप याद रखिएगा, बहुत हैं। दो और जान लीजिए, एक तो यूपी का जान लीजिए। देखिए उत्तर प्रदेश का इम्पोर्टेंट है यूपी। यूपी में बेलन घाटी, बेलन घाटी, बेलन नदी की घाटी जो है उत्तर प्रदेश में, यहाँ से चवालीस चवालीस स्थल मिले हैं। चवालीस निम्न पुरापाषाणकालीन, यहाँ पे चवालीस जो है पुरापाषाण के स्थल प्राप्त हुए। कहाँ से? बेलन घाटी, यूपी, बेलन घाटी। और अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें, कुछ और लिख लें एक दो, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, ये यूपी हो गया, ये हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में देखिए एच डी संकालिया जो हैं, एच डी संकालिया ने यहाँ से फलक भी प्राप्त किया है। ये पूछा जा सकता है आपसे, इसलिए इसे नोट कर लें। यहाँ से जो है H D Sankalia, H D, ये हिमाचल प्रदेश में H D Sankalia, H D Sankalia ने फलक प्राप्त किया है। फलक एवं अनगढ़, अनगढ़ हैंड एक्स, यानी अधूरा है ये, अनगढ़ हैंड एक्स, यानी यहाँ पे बनाया जा रहा होगा अधूरा, प्राप्त किया है किसने? एच डी संकालिया ने फलक प्राप्त किया। अभी हमने आपको बताया था फलक क्या है, पत्थर को तोड़ के। अच्छा एक पॉइंट और लिख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट छूट गया कि निम्न पुरापाषाण काल में कौन सा पत्थर का यूज किया जा रहा है, ये भी पूछा जा सकता है। यानी जो कोर संस्कृति है कौन सा पत्थर है, तो यहाँ पे जो पत्थर प्रयोग किया जा रहा है वो है क्वार्टजाइट। इंपॉर्टेंट है, पॉइंट छूट जाता, क्वार्टजाइट, जिसको चकमक बोलते हैं, चकमक पत्थर। चकमक पत्थर के औजार प्रयोग किए जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे चल के पत्थर बदल जाएगा। आगे जब हम बढ़ेंगे तो देखेंगे कि पत्थर जो वैरायटी है वो चेंज हो गई। तो निम्न पुरापाषाण काल में क्वार्टजाइट पत्थर के बनाए जा रहे हैं औजार, तो इसी क्वार्टजाइट से सब कुछ बना हुआ है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में एच डी संकालिया ने फलक प्राप्त किया और अनगढ़ हैंड एक्स प्राप्त किया है। सॉरी, हिमाचल प्रदेश से नहीं, जम्मू एंड कश्मीर से, थोड़ा सा वो गलत हो गया, जे एंड के से। और ये कौन सी नदी घाटी में है? लिद्दर नदी घाटी, लिद्दर नदी घाटी, घाटी से, ठीक है। ये जो हिमाचल प्रदेश में है वो सिरसा नदी घाटी है, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, हिमाचल प्रदेश में सिरसा नदी घाटी है, सिरसा नदी घाटी सतलुज की सहायक है, ये साइट है। तो बस इतना सफिशियंट है। हम आपको एक बार इसको ब्रीफ कर दें क्योंकि काफ़ी लिख गया है, तो इसको हम एक बार आपको संक्षिप्त में बता दें। जो निम्न पुरापाषाण काल है उसमें दो प्रकार की संस्कृतियां हैं, एक है चॉपर चॉपिंग और एक है हैंड एक्स संस्कृति। जो चॉपर चॉपिंग संस्कृति है वो उत्तर भारत के क्षेत्र में मुख्य रूप से सोहन घाटी में पाई गई, और जो हैंड एक्स संस्कृति है वो दक्षिण भारत में मुख्य रूप से तमिलनाडु के क्षेत्र में पाई गई। बाद में इसमें बहुत सारे स्थलों पर खुदाई की गई और देखा गया कि इसमें मिश्रित साइट्स भी हैं, यानी दोनों संस्कृतियों के मिले जुले प्रमाण भी मिले। जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एच डी संकालिया ने हैंड एक्स भी प्राप्त किया इधर, और यहाँ भी आपको इधर भी जो है अत्तिरपक्कम वगैरह से चॉपर चॉपिंग बद मदुरई से भी मिले हैं। तो दोनों जगह के दोनों जगह भी बाद में मिले। तो एक ही समय की दोनों संस्कृतियाँ हैं, हैंड एक्स कल्चर और चॉपर चॉपिंग कल्चर। कुछ साइट्स हमने आपको बताई कौन सा पत्थर यूज़ कर रहे थे ये लोग औजार बनाने के लिए, चकमक पत्थर यानी क्वार्टजाइट पत्थर का यूज़ कर रहे थे। और ख़ास करके इन्होंने जो स्थान आपको बताने हैं वो एक तो सोहन घाटी बताना है आपको। सोहन घाटी कहाँ है? पाकिस्तान वाले पंजाब में। और इसमें जैसे चौतरा है, मलकपुर है, पोटावर पठार, ये सब सोहन घाटी के अंतर्गत ही आते हैं। और भी हैं इसमें। यहाँ पे आपको जम्मू कश्मीर में जो लिद्दर नदी है, लिद्दर नदी घाटी, यहाँ से एच डी संकालिया ने एक फलक भी प्राप्त किया और अनगढ़ हैंड एक्स प्राप्त किया, यानी अधूरा बना हुआ हस्तकुठार प्राप्त किया था जम्मू कश्मीर में। हिमाचल प्रदेश की अगर पास में ही साइट का आप बात करें तो सिरसा नदी घाटी हिमाचल प्रदेश में आप बता सकते हैं। जम्मू कश्मीर में एक अभियान भी चलाया गया था डी टेरा के नेतृत्व में, जो जम्मू कश्मीर से लेके पाकिस्तान में जो साल्ट रेंज है वहाँ तक इसमें खुदाई की गई थी और काफ़ी औजार प्राप्त किए गए थे। एच डी डी एन वाडिया ने सबसे पहले जो है चापर चॉपिंग के उपकरण सोहन घाटी से प्राप्त किए थे। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में एक हथनौरा साइट है, हथनौरा ग्राम, जहां से एक मानव का कपाल मिला है जो कि निम्न पुरा पाषाण कालीन है। इसको नर्मदा मानव कहा गया, ये होमो इरेक्टस मानव है। और भीमबेटका में आश्रय के प्रमाण मिले। महाराष्ट्र में बोरी, भदने, निवासा और भी साइट्स हैं, ये सब मिले। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में हमें डीडवाना साइट मिलती है, चंबल घाटी भी है, चंबल घाटी। डीडवाना से निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल, उच्च पुरापाषाण काल तीनों के उपकरण हमको मिलते हैं। तो इस तरीके से आप निम्न पुरापाषाण कालीन संस्कृति के विषय में समझे और ये भी जाना कि मनुष्य क्या-क्या करता था उस समय और क्या-क्या साइट्स आपको एग्जाम्पल के रूप में देनी है। तो अब नेक्स्ट क्लास में हम इसका अगला पार्ट जो है जिसमें मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल के विषय में जानेंगे। तो मिलते हैं एक और बेहतर क्लास के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।